डेंजरस dakaar. जी हाँ, आप बोलेंगे dakaar तो नॉर्मल होती है, इसमें डेंजरनेस क्या है? dakaar इतनी खतरनाक हो सकती है कि आज मेरे पास एक पेशेंट आए, उन्होंने बोला पूरी बिल्डिंग को पता चल जाती है जब उनको dakaar आती है। तो आज आप देखिए वात की पावर कितनी खतरनाक हो सकती है, या वात जब किसी के शरीर में बढ़ता है तो किस लेवल की dakaar आ सकती है। पहले देखिए इस वीडियो में।
और ऐसे नाड़ी वाड़ी या कहीं भी ऐसे दबाया तो ये दबाया तो ये ये कुछ भी दबाया तो dakaar निकलता है।
आती होगी उनकी।
हाँ, ये ये दबाया तो dakaar निकलता है।
जहाँ से दबा वहाँ से dakaar निकलता।
आपको या बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि ये जो महिला है ये तो मानसिक है इसलिए ऐसे आवाज़ निकाल रही है। जी नहीं, ये मानसिक नहीं है। ऐसे बहुत सारे लोगों को तकलीफ है कि शरीर में कहीं भी दबाओ तो उनको अ, अ, ऐसे करके dakaar आती है, उंगली दबाओ तो dakaar आती है, यहाँ पे प्रेस करो तो द-, कहीं भी शरीर में दबाओ तो उनको dakaar आती है। बहुत सारे डॉक्टर्स को भी लगता है कि ये पेशेंट मानसिक हो गया, पर वो मानसिक नहीं है, वो वात से परेशान है। और ये तकलीफ इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि 300, 500, 600, मेरे पास तो आठ आठ सौ बार 800 टाइम से ज़्यादा दिन में dakaar आने वाले पेशेंट हैं। तो ये प्रॉब्लम होती क्यों है, इस केस स्टडी को हम समझेंगे और इसमें किस तरह का इलाज सबसे बेस्ट रहेगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में। मेरा नाम है dr arun mishra, मैं ayurvedic एमडी डॉक्टर हूँ और मुंबई में प्रैक्टिस करता हूँ। तो 20 फरवरी 2024 को मेरे पास क्लिनिक में एक पेशेंट आए, मिसेस शाह, मुंबई के पेशेंट थे। और उनकी सबसे बड़ी तकलीफ थी कि जब वो सुबह उठते हैं तो उनका 15 से 20 मिनट का टाइम चला जाता है शरीर से गैस निकालने पे, मतलब कहीं भी अगर दबाते हैं तो अ, अ, ऐसे करके साउंड आता था। जैसे कि आप इस वीडियो में भी देख रहे होंगे, मैंने उनके केवल फिंगर को, पेट जब चेक कर रहा था, मैंने उनके पेट को चेक प्रेस किया तो dakaar आई रही थी।
दर्द होता है यहाँ पे, यहाँ पर
आप वीडियो में देखिए, मैंने केवल उनके फिंगर को प्रेस किया और देखिए किस तरह का साउंड आ रहा है। जैसे कि ये जब फिंगर प्रेस किया, उसके बाद जब मैंने ये वाला फिंगर प्रेस किया, मतलब इतनी सारी dakaar आ रही थी।
दबाया तो ये दबाया तो ये।
ये dakaar क्यों आ रही थी? तो इस बीमारी को ayurveda में आमाशयगत वात बोलते हैं। तो चलिए, ये जो महिलाएं आई थी इनको क्या-क्या तकलीफ थी वो हम देख लेते हैं। इस केस में वो क्या-क्या कंप्लेंट लेके आए थे। तो उनकी तकलीफ थी सबसे पहली गैस, इनडाइजेशन, भूख ना लगना और एक्सट्रीम burping. उनका कहना था दिन में 300 बार से ज़्यादा उनको dakaar आती है और शरीर में कहीं भी दबा ले उनको dakaar निकलती है। यहाँ तक कि उनका बोलना था पूरी बिल्डिंग को पता चल जाता है कि ये महिला सो के उठ चुके हैं। और सुबह उठने पे बोलते थे कि 15 मिनट उनका टाइम इसी में जाता है कि दबा दबा के गैस निकालने में जाता है। फिर और एक तकलीफ थी उनकी फैटी लीवर ग्रेड 1। आप में से जिन लोगों को भी dakaar की तकलीफ है वो अपना फैटी लीवर जरूर चेक कीजिए। अगर आपको दिन में 15 बार से 10 से पंद्रह बार तक dakaar समझ में आता है, पर उससे ज़्यादा अगर आपको dakaar आती है तो आप आपके लीवर की रिपोर्ट जरूर कर रही है। अगर उसमें आपको फैटी लीवर आता है तो फैटी लीवर होने पर भी बहुत बार इस तरह की समस्या होती है, ठीक। फिर एक और तकलीफ थी हेडेक होना, नी जॉइंट, घुटनों में दर्द होना, कमर में दर्द होना, एंकल में दर्द होना, उंगलियों में सूजन होना और बहुत ज़्यादा जलन उनको आंखों में होती थी, पीले कलर का कफ निकलता था। बोलते समय उनकी एक तकलीफ ये थी कि आजकल वो ठीक से बोल नहीं पा रहे थे और उनको डर लग रहा था कि कहीं पैरालिसिस ना हो जाए। और लास्ट तकलीफ थी उनकी ऑस्टियोआर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस। इतनी सारी तकलीफ़ें ये लेके आए थे। अब लोग ऐसी बीमारियां क्यों होती है वो भी देख लीजिए। सबसे पहली चीज़ तो उनकी एज जो थी वो 45 प्लस थी। एज बढ़ने के साथ वायु बढ़ता है, स्पेशली महिलाओं का जब पीरियड बंद हो जाता है तब उनको वायु की बहुत तकलीफ होती है। और उनका दिनचर्या देखिए, वो साढ़े छः पे उठते थे, सात बजे दो जो चम्मच है एलोवेरा जूस लेते थे पानी के साथ, थोड़ा हल्दी भी लेते थे, आठ बजे नारियल पानी, फिर थोड़ा सा व्यायाम करते थे, दस बजे पोहा, उपमा, ढोकला, उत्तप्पा, डोसा, ब्रेड, ठेपला, फिर दो बजे लंच लेते थे, दाल भाजी, दलिया, खिचड़ी, इस तरह के आइटम थे उनके, ठीक। फिर वो दिन में एक घंटे उनकी सोने की आदत थी, साढ़े पाँच पे कॉफ़ी, चकली, चिवड़ा, बिस्किट, साढ़े आठ पे भाजी, चपाती, पुलाव, सूप ये लेते थे और दस बजे आइसक्रीम हफ्ते में तीन से चार बार लेते थे और रात को त्रिफला या हरड़ लेते थे। तो इनके केस में क्या हुआ है, इन्होंने सारे के सारे दोष खराब करके लिए हैं। वात, पित्त, कफ, तीन के तीनों दोष इनके खराब है। स्पेशली उसमें से वात दोष बहुत ज़्यादा खराब है। और इन्होंने एक और चीज़ बोली कि ये बहुत सारे डॉक्टर्स के पास घूम के आए थे और कोई भी गर्म दवा, कोई भी अगर ये गर्म दवा लेते थे तो इनकी तकलीफ बढ़ जाती थी। तो अगर आपको भी इनकी तरह बहुत बार dakaar आने की तकलीफ है तो इसका मतलब समझ लीजिए कि आपके शरीर में कई दोष वात, पित्त, कफ कॉम्बाइन होकर बिगड़ चुके हैं और आपको ये तकलीफ कर रहे हैं। अब करना क्या चाहिए? तो ऐसे में अगर वात डोमिनेंट है तो आपको क्या करना चाहिए, पित्त डोमिनेंट है जैसे ये केस था तो क्या करना चाहिए, और कफ डोमिनेंट है तो क्या करना चाहिए। अगर आपको सबसे पहले तो इसमें पंचकर्म सबसे मेन ट्रीटमेंट रहेगा। कोई ये सोचता है कि बस मैं केवल गोली खा के, चूर्ण खा के ठीक हो जाऊंगा, तो वैसा होना मुश्किल है, आपको कहीं ना कहीं पंचकर्म लगेगा। अगर आप सपोज कि कफ डोमिनेंट है, जैसे कि ये बोल रहे थे कि पीला पीला इनको कफ वफ भी निकलता है और आपकी एज लगभग साठ के अंदर है, आपकी वमन जैसी कंडीशन है, तो इस कंडीशन में क्योंकि नीचे का वात बढ़ के ऊपर आमाशय में स्टमक के आसपास ऊपरी पेट के हिस्से में आ गया है, इसलिए इतनी dakaar हो रही है, तो आपको सबसे पहले वमन नाम का ट्रीटमेंट अपने नज़दीकी पंचकर्म सेंटर में करना चाहिए। अगर पित्त का डोमिनेंस बहुत ज़्यादा, पित्त बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो फिर पाँच दिन घी पी के दो दिन मालिश करके जो विरेचन लूज मोशन करते हैं वो करना चाहिए। एक बार वमन या विरेचन में से जो कोई भी एक कर्म सबसे पहले करा लीजिए। ये क्लीनिंग होने के बाद तुरंत सात दिन जैसे ये हुआ उसके सात दिन बाद आपको बस्ती चालू करनी चाहिए। बस्ती मतलब जहाँ से पेट साफ होता है वहाँ से तेल या काढ़ा लेने से। ऐसा अगर आप ये 20 से 30 दिन ट्रीटमेंट करते हैं तो आपकी समस्या 60 परसेंट से ज़्यादा कम हो जाएगी 20 दिन से लेके एक महीने में। ये हुआ पंचकर्म का पार्ट। अब कौन कौन से इलाज इसमें फ़ायदेमंद रहेंगे? सबसे पहली चीज़, इसमें नित्य अभ्यंग करना, रोज़ पूरे शरीर पर मालिश करना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। खास करके तिल के तेल की अगर मालिश करेंगे तो ये पूरे शरीर में जो फैली हुई बात है वो कम करने में मदद मिलेगा। नंबर दो, इसमें सोंठ का पानी बहुत अच्छा काम करेगा। तो आप में से ऐसे लोग जिनको ठंडी ज़्यादा लगती है, मतलब कफ और वात ज़्यादा है, गर्मी ज़्यादा लगती है तो अवॉइड करना, बट ठंडी ज़्यादा लगती है तो ऐसे में सोंठ का पानी बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। सोंठ जिसे ड्राई जिंजर बोलते हैं, तो ड्राई जिंजर तीन ग्राम आधा लीटर पानी उबाल कर हाफ करके दिन भर ये पानी सिप सिप करके पीना आपको जो इतना सारा गैसेस है उसको कम करने में अच्छा खासा मदद करेगा। और एक चीज़ कर सकते हैं, खाना खाने के पहले, अब आप में से ऐसे लोग जिनको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, गर्म दवा बिल्कुल सूट नहीं होती और इतना dakaar आता है और लीवर भी फैटी हो गया है, तो ऐसे में आपके पास जो हरड़ नाम का पाउडर होता है, 100 ग्राम हरड़ ले लीजिए, 8 ग्राम या 2 से तीन, दो चम्मच देसी गाय के घी में उसको सेक के रख लीजिए, जिसको घृत वर्जित हरीतकी बोलते हैं। आधा चम्मच ये हरड़ का पाउडर और थोड़ा सा गुड़ रोज़ सुबह छः बजे खाली पेट लेंगे तो जो पित्त डोमिनेंट वात है उसको कम करने में मदद मिल जाएगा। जिनको ठंडी बहुत ज़्यादा लगती है वो एक चम्मच एरंड का तेल एक चुटकी सौंठ के साथ ले सकते हैं, वो फ़ायदा करेगा। और कुछ औषधियाँ इसमें बहुत अच्छा काम करेगी, जैसे स्वर्ण सूतशेखर नाम की दवा है, वो बहुत अच्छा काम करेगी। एक एक गोली सुबह शाम लेते हैं, कुछ साठ सत्तर रुपये का गोल्ड होता है इसके अंदर, तो साठ या सत्तर रुपये की गोली पड़ेगी। या फिर जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब है वो इसको टेम्परेरी कंट्रोल करने के लिए जो लघु सूतशेखर नाम की दवा आती है वो भी एक एक गोली सुबह शाम खाने के बाद ले सकते हैं। स्वर्ण सूतशेखर लेंगे तो सबसे बेस्ट। षटधरण नाम का एक चूर्ण आता है, षटधरण चूर्ण या पाउडर, वो वन फोर चम्मच खाना खाने के बाद सुबह शाम लेते हैं सात दिनों के लिए, तो उससे बहुत अच्छा फ़ायदा मिल जाएगा। और इन जैसे केसेस में अगर आप वमन या विरेचन या बस्ती करके लेते हैं तो अच्छा खासा ये जड़ से निकल जाएगा। तो अगर आपको भी इतनी ज़्यादा तकलीफ़ है, इतना सारा dakaar आने की तकलीफ़ है और आप परेशान हो गए कि कैसे इलाज करें, कई लेडीज़ तो ऐसी बोलती कि हमें शर्म आती है पब्लिक में घूमने में या कहीं भी जाने में, क्योंकि dakaar ही कंट्रोल नहीं होती। और ऐसी समस्या है कि इतनी ज़ोर ज़ोर का साउंड निकलता है, तो ये समस्या आमाशयगत वात में होती है। इसमें तीन के तीनों दोष मोस्टली इन्वॉल्व मिलते हैं, पर स्पेशली इसमें वात का डोमिनेंस ज़्यादा होता है। डेली मालिश करना, मेडिसिन जो आपको बोली इस वीडियो में वो फॉलो करेंगे, सौंठ का पानी पियेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। आप में से ऐसे लोग जिनको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, वो सोंठ के पानी के बदले नागरमोथा नाम का जो पाउडर होता है उसका पानी सात से दस दिन के लिए लेंगे। दस ग्राम नागरमोथा, आधा लीटर पानी उबाल कर हाफ करके दिन भर पीना, तो उससे भी ये जो इतनी ज़्यादा dakaar की समस्या है वो कम होने में फ़ायदा मिलेगा। और बेस्ट जड़ से ठीक करना है तो जो भी नज़दीक में पंचकर्म सेंटर होगा वहाँ जाकर आप पंचकर्म वमन विरेचन या बस्ती करा के लीजिए। अगर स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है कि दिमाग बहुत ही ज़्यादा ये है, शांत ही नहीं होता है, तो ऐसे में शिरोधारा या तक्र धारा, मतलब लेटा के सिर के ऊपर कंटिन्यू तेल या छाछ की जो धारा गिराई जाती है, उससे ब्रेन शांत होगा, मन शांत होगा और स्ट्रेस कम होके जो dakaar बहुत ज़्यादा आ रही है वो समस्या भी ठीक हो जाएगी। तो ये एक इंटरेस्टिंग केस था जो आज जस्ट हमें क्लिनिक में देखने मिला, इसलिए तो मन हुआ कि आपके साथ शेयर करते हैं, क्योंकि वात किस लेवल का खतरनाक हो सकता है। वात को लोग केवल गैस या फिर नीचे के वायु वायु की बात करते हैं, पर आयुर्वेद में वात को भगवान बोला गया है। नियंता च प्रणेता च मनस, ऐसे करके शब्द बोले कि मन, इंद्रिय, बुद्धि, हर चीज़ को कंट्रोल करने वाली ताकत वात है। इसलिए वात की बीमारियों में अगर आप स्वस्थ हैं तो साल में एक बार बस्ती जरूर कराते रहिए, और अगर आप बीमार हैं तो पहले बस्ती कर करके वायु को कंट्रोल कीजिए, डेली तेल मालिश कीजिए, पीने में गर्म पानी रखिए, एसी पंखा इन सब का डायरेक्ट कांटेक्ट अवॉइड कीजिए और आपको वात की समस्या नहीं होगी। स्पेशली 45 के बाद तो डेली तेल की मालिश जरूर कीजिए। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ऐसे आप कौन से टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।